राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय दो, Sankhaya Yogo का श्लोक चालीस, संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित समझेंगे। पहला चरण, नेहा। भी की मात्रा छोटी, लंबा नहीं खींचेंगे, भी, क्र। क्र का अर्थ हुआ क आधा और र पूरा। क्र म पूरा, क्रम। नेहा भी क्रम, नाशो नाशो। इसके बाद में अवग्रह शो की मात्रा को लंबा खींचते हुए मात्रा के अंदर का आधा स पढ़ेंगे। नाशोस और त पे ई की मात्रा ती, नाशोस्ति। पहला चरण फिर से, नेहाभिक्रमनाशोस्ति। दूसरा चरण प्र, प्र का मतलब हुआ प आधा और र पूरा, पी आर ए, आधे त के साथ य पूरा त्य, प्रत्यवायो, न में अ मिक्स करेंगे न, वी के साथ आधा द विद, य में अ मिक्स करेंगे यते, विद्यते। दूसरा चरण फिर से, प्रत्यवायो न विद्यते। पहला और दूसरा चरण साथ में, नेहाभिक्रमनाशोस्ति प्रत्यवायो न विद्यते। तीसरा चरण स्व, आधे स के साथ व पूरा स्व, स्व के साथ आधा ल स्वल, प में अ मिक्स करेंगे स्वल्प, म पूरा म में अ मिक्स किया म, आधे प के साथ य पूरा म प्य, फिर आधे स के साथ य पूरा स्य, मप्यस्य, ध पूरा ध में अ मिक्स करते हुए म के ऊपर का आधा र ध के साथ पढ़ेंगे धर, मस, य में अ मिक्स धर्मस्य, धर्मस्य नहीं है ये, धर्मस्य स्य, संतों वाला आधा स है। तीसरा चरण फिर से, स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य। चौथा चरण त्रा, य में अ मिक्स करेंगे त्रायते, मह दोनों अक्षर पूरी दोनों में अ मिक्स करेंगे महतो, भ में अ मिक्स करेंगे भ, या के साथ आधा त भयात। चौथा चरण फिर से, त्रायते महतो भयात। तीसरा और चौथा चरण साथ में, स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, नेहाभिक्रमनाशोस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात। एक बार फिर से, नेहाभिक्रमनाशोस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात्। श्लोक का अर्थ सुनते हैं। हमने पिछले ही श्लोक में सुना कि भगवान अर्जुन को समता की महिमा का वर्णन करते हुए आज्ञा दे रहे हैं कि हमें भी कर्तव्य कर्म करते हुए समता का भाव रखना है। समता का मतलब क्या हुआ कि जो कर्तव्य कर्म कर रहे हैं उसमें चाहे जीत मिले चाहे हार मिले, चाहे लाभ हो चाहे हानि हो, चाहे सुख हो चाहे दुख हो, उन सब भावों को समान रखते हुए अपने कर्तव्य कर्म में तत्परता से लगे रहना है। ये समान बुद्धि मतलब कि जो कर्म का परिणाम है उसके लिए समान बुद्धि सांख्य योग में ऑलरेडी कही जा चुकी थी। भगवान ने इसे कर्म योग के विषय में कहा है कि कर्म करते हुए फल में हमेशा भाव को समान रखते हुए कर्तव्य कर्म पूर्ण निष्ठा के साथ करना है। इस प्रकार हमने पिछले श्लोकों तक सुना कि जब हम कर्तव्य कर्म करते हुए समता का भाव रखते हैं तो कर्म बंधन से मुक्त हो सकते हैं। कर्म बंधन से मुक्त होना कि जो कर्तव्य कर्म कर हम कर रहे हैं, अगर उसमें हम फल का ऐसा भाव रखते हैं कि हमें जीत ही मिले, लाभ ही मिले, सुख ही मिले, तो ये कर्म हमें बांधने वाले हो जाते हैं और हमारे जन्म मरण का कारण बनते हैं। परंतु जब कर्तव्य कर्म करते हुए हमारे मन में समता का भाव रहता है कि केवल मुझे कर्तव्य को पूर्ण निष्ठा के साथ पालन करना है, फिर परिणाम में चाहे कुछ भी हो, तो वो कर्तव्य कर्म हमारे लिए कल्याणकारी बन जाते हैं, परमात्मा को मिलाने वाले बन जाते हैं। तो इसी समता की महिमा को भगवान आज के श्लोक के द्वारा वर्णन करेंगे। नेहा, नेहा का अर्थ हुआ न धन इह, न यानी नहीं, इह यानी मनुष्य लोक में। अब नेहा के बाद में आएगा अभिक्रमनाशोस्ति, क्योंकि आ और ह अ, इह का अ, अ और आ मिलकर आ बनता है, इसलिए नेहा बन गया। तो न तो नहीं हो गया इह मनुष्य लोक में। अब अभिक्रमनाशोस्ति, इससे बनेगा अभिक्रमनाश धन अस्ति। अभिक्रमनाश यानी आरंभ का नाश, अस्ति यानी होता है। आगे प्रत्यवायु, प्रत्यवायु यानी उल्टा फल भी, न यानी नहीं, विद्यते यानी होता है। स्वल्पमप्यस्य, देखो मप्यस्य का जो म पूरा है उसका उसको आधा म स्वल्प के साथ जोड़ेंगे तो बनेगा स्वल्पम। स्वल्पम यानी थोड़ा सा। फिर म में जो अ मिक्स किया था उससे बन जाएगा अप्यस्य। अप्यस्य फिर दो शब्दों में विभक्त होगा, अपि धन अस्य। अपि यानी भी, अस्य यानी इस समबुद्धि रूप में। धर्मस्य, धर्मस्य यानी धर्म के। आगे त्रायते, त्रायते यानी रक्षा कर लेता है। महतो महान, भयात भय से। पूरा अर्थ क्या निकला मनुष्य लोक में इस समबुद्धि रूप धर्म के आरंभ का नाश नहीं होता और इसका उल्टा फल भी नहीं होता। इसका थोड़ा सा भी अनुष्ठान महान भय से रक्षा कर लेता है। अनुष्ठान का शब्द नहीं है, लेकिन इसका थोड़ा सा भी मतलब अगर थोड़ा सा भी समता का भाव रख लिया जाए तो वह महान भय से रक्षा कर लेता है। महान भय किसका? जन्म और मरण का। हम सभी को सबसे बड़ा भय इसी का होता है। थोड़ा सा आज के श्लोक को अर्थ में और अच्छे से समझते हैं। ये तो हमने शब्दों के अनुसार अर्थ निकाला। पहली बात भगवान ने बोली कि मनुष्य लोक में इस समबुद्धि रूप धर्म के आरंभ का नाश नहीं होता। मतलब क्या हुआ कि अगर आपने इस समता के भाव को आरंभ भी कर दिया, मतलब कर्तव्य कर्म करने के समय भी आपने समता का भाव रख लिया, चाहे थोड़ी देर बाद में आपको उसके परिणाम का आ जाए, लेकिन अगर आपने आरंभ में भी ये सोच लिया कि मुझे समता रखनी है, चाहे मेरे को परिणाम में कुछ भी मिले, पर मुझे अपने भाव में परिवर्तन नहीं आने देना, जिस कर्तव्य कर्म जिस भाव से कर रहा हूँ वही समता का भाव पूर्ण निष्ठा के साथ मुझे उस कर्तव्य कर्म को पूरा करना है। तो अगर आरंभ में भी इस समान बुद्धि के भाव से कर्तव्य कर्म करना शुरू किया तो इस धर्म के आरंभ का भी नाश नहीं होता, मतलब ये भी निष्फल नहीं होता। आपका इतना सा भाव भी कहीं ना कहीं आपको परिणाम में अच्छा फल ही प्रदान करता है और ना ही इसका उल्टा फल होता है। क्योंकि अगर आपने कर्तव्य कर्म करते हुए समता का भाव रखा तो वो समता का भाव आपके लिए किसी भी तरीके से कोई गलत फल देने वाला भी नहीं होगा। और इसका थोड़ा सा भी अगर आपने कर लिया, समता का भाव थोड़ा सा भी रख लिया, तो भी वो क्या होगा, तो भी वह महान भय से रक्षा कर लेता। महान भय जन्म मरण रूप, मतलब कि कर्तव्य कर्म, अभी भी मैंने पहले बोला था कि अगर कर्तव्य कर्म करते हुए समता का भाव न रख के अगर हम लाभ हानि, जीत हार, सुख दुख ये भाव रखते हुए कर्तव्य कर्म करते हैं, ये रखते हैं कि केवल हमें जीत ही मिले, और अगर जीत मिल गई तो उससे राग हो जाता है, अगर हार मिल गई तो उस काम से हमें द्वेष हो जाता है। इस राग द्वेष के कारण ही जन्म और मरण होते हैं। लेकिन अगर कर्तव्य कर्म करते हुए हम ये सोचें कि मैंने तो अपने कर्म को पूर्ण निष्ठा के साथ पालन किया, अब चाहे परिणाम में कुछ भी मिले वो मुझे भगवान के द्वारा प्रदत्त प्रसाद है, तो फिर उसके बाद में वो कर्म हमारे लिए कल्याणकारी बन जाएगा। और ऐसा समता का भाव रखने पर वह महान भय से हमारी रक्षा कर लेगा, क्योंकि फिर वो जन्म मरण का कारण बनेगा ही नहीं, क्योंकि हमने कर्म को राग और द्वेष के अनुसार नहीं, बल्कि हमारे सामने जो कर्तव्य कर्म आ गया उसको पूर्ण निष्ठा के साथ पालन किया। भगवान ने अर्जुन को ये बात क्यों समझाई? क्योंकि अर्जुन के सामने उस समय युद्ध कर्तव्य कर्म था, परंतु अर्जुन को पहले तो उस कर्तव्य कर्म से राग था कि मुझे युद्ध करना है, ठीक है। लेकिन जैसे ही परिवार के संबंधियों को, गुरुजनों को देखा तो उनको लगा कि इनको करने से मेरे को परिणाम में पाप मिलेगा। मतलब क्या हो गया, उनका समान भाव, समता का भाव नहीं रहा। उनका क्या चीज़ आ गई उनके मन में, रिजल्ट को लेकर चिंता हो गई, परिणाम को लेकर उनके मन में चिंता आ गई। इस वजह से उन्होंने कर्तव्य कर्म को वहीं पर छोड़ देने का विचार कर लिया, मतलब उस कर्तव्य कर्म से द्वेष कर लिया। तो भगवान ये बोल रहे हैं कि ये ऐसा करने पर जन्म और मरण का कारण बनते हैं कर्म, लेकिन अगर तुम समता का भाव रखकर कर्तव्य कर्म करोगे तो वह तुम्हारा महान भय से भी रक्षा कर लेगा। तुम्हारा ये जो डर है कि मुझे पाप मिलेगा, उस पाप के कारण मुझे नरक की यातनाएं भोगनी पड़ेगी, ये इस भय से भी रक्षा कर लेगा अगर तुम कर्तव्य कर्म करते हुए समता का भाव रखते हो। अविनाशी सहज सुख राशि ही नाथ ही मेरे नाथ, मैं आपकी शरण में हूँ, आप कृपा करें, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।